क्रिया मित्रोपने आपके आनमश्कार है आज के काव्य अपार्टमेंट और जैसे कि मैंने आपको पताया यह एपिसोड नमबर दो है कारला की रॉक कट गुफाएं पूना पूना बंबई हाईवे पर तो अब मैं ग्यार्मापत बढ़ रहा हूं कारला राकट गुफाओं का प्राथनस्तल यानि चेतन्यस्तल कारला राकट गुफा का प्राथनस्तल यानि चेतन्यस्तल एक विशाल विस्तृत प्रेयर हॉल है एक विश्तृत प्रेयर हॉल है यह एक विश्व भर में राकट गुफा सर्जन कला चेत्र में सर्वस्त विशाल परिशल वाला बोद उप हाठ ही कारला रॉपकट गुफाओं की बॉंबे पूना हाईवे पर गुफाओं की आन है बान है और शान है इसका रख रखाव परिद्रश है परिवेश बहुत सुंदर है वेल भावना में मुख्यद्वार अर्ध गोराकार है अंदर दो पंक्तियों में कुल तीस खंबे बनाए हुई है ये खंबे अस्ट सतों में अत्यंत मजबूत और इसकी चत पर कास्ट की कलाकारी है तेमा गुफा संक्या आठ गुफा संक्या आठ के वीतर शेर हाती वे अन वन जीवों के बु बुद्ध हाती की सवारी करते प्रदिशत हैं सुभा एमान हैं इस गुफा के वीत्री अंत में एक भव स्टूप है यही स्टूप बुद्ध अनियाईयों का देवता है चाहरी मोग्रदिशत गुफा सेंदों परदिशत अनियाद भुद्धर है यानि निवास्तल है अनन्य बुद्ध विहार हैं यानि निवास्तल हैं अनन्य बुख्षों के अनन्य कख्ष हैं ये सब कुछ बड़े मनुवरह में पर्मानंद का बौद कराता है वाता वरें यहां बहुत मदमस्त है पंदरम दूसरे एपीसोड का पांच मुद्ध कारला गुफाओं के मद्हिस्तित है कारला रोकट कफाओं भूंबे-पूना हाइवे पर सत्त कारला गुफाओं के मद्हिस्तित है इकाव एरा देवी माता का मंदिर जो बड़ा पुन है बड़ा भव है फिर पढ़ता हूँ कारला गुफाओं जो पूना बंबई हाई मार्ग पर सित हैं इनी के मद ही सित है इनी गुफाओं के मद में सित है इकाव एरा देवी माता का मंदिर जो बहुत बड़ा पुन है बहुत भव है इकाव एरा देवी मुंबई के कोली समुदाव के मचवारों की अराद्य देवी है वर्तमान में सभी सेलानी इस अराद्य देवी माता इकावरी देवी का दर्शन करते हैं आशीरवाद लेते हैं क एक अनुमान अनुसार गुफा के अन्दर अनेकों भीत कराएं, एक अनुमान अन्सार कारला रॉककट गुफान जो बॉंबई, पॉना हाईवेवे पर स्तिते हैं, के अन्दर अनेकों भीत कराएं, के मनोवारी फ्रेसका मौजूद हैं, कभी मौजूद थे पर आज के वल एक खंबा संख्या नौ पर ही सुसजित है, बाकी सब विलुप्त हो गए हैं, मिट गए हैं। एक अन्य अनुमान अनुसार कारला रॉकट गफाओं के समू में, गफाओं संख्या आठ में अनेकों बुद्ध परतिमाएं हैं, जो आदी अदूरी अवस्ता में हैं, ये क्यों अदूरी आदी अदूरी रह गए हैं, कारण अभी तक भी अग्याद है। आठ मान, पद दूसरे एपिसोड का, वैसे तो कारला गफाओं का रखाव संतोष जनक है। और धन्यवाद है, गौर्मेंट अभ अर्याना का, नहीं गौर्मेंट अधर परति गौर्मेंट अभ माराश्टा का और सेंट्र गौर्मेंट बारश्टार का। वैसे तो कारला गफाओं का रखाव संतोष जनक है, पर जो गफाओं अभी नमी करम वास्ते बंद पड़ी हैं। वैसे परियाटों को वास्ते महां प्रवेश्ट वर्जित है, उन्हें शीग्र से शीग्र दर्शनार्थ खोल देना चाहिए। यही रथाश्गुत्ता की अर्ज है। कारला लावनियां की बाद राख कट गुफाएं, विश्व स्तर पर गौरम मही मानव रचत रहस मही रचनाएं। अजीबों गरीब विश्वित करने वाली आलों के मानव यतन, जतन, प्रियास, कर्मडथा, कौशल निपुन्ता की नुमाया भावनाओं हैं। अंतिव पद दूसरे उसका एपिसोद का। इतना कुछ सांस्कृतिक धरोवर होते हुए, भारत के पास होते हुए भी, यदी, स्पेन, इटली, रोम, वे लंदन। यदी स्पेन, इटली, रोम, वे लंदन। यह कहरा कभी रताश कुपता, कि अगर आप देखें, तो स्पेन में और इटली में, इटली के रोम में, वे लंदन में, बस रोग जाते हैं, वाग भीड अगर है ना, तो सरफ सहलानी होती है। तो अगर वो कभी कह रहा है, यहां सारी जिगें जा सकते हैं, तो क्यों नहीं भारत में आ सकते हैं, मैं इसको दोबारा पढ़ता हूं, दान स्कुमना। इतना कुछ सांस्कृतिक दरोहर के खजानें भारत के पास होतो है भी यदी, स्पेन, इटली, रोम, वे लंदन। अगर तो भारत में क्यों नहीं है, अन्तिम यह वो था, आपका मेरे को आपने ज्हान से सुना। और मेरे चैनल वाइस ऑफ्पोएटरी को आपने देखा, इसके लिए मैं अन्तहिर्द से आपका आभारी हूं, धन्यवाद, धन्यवाद, धन्यवाद.